24 अक्टूबर को sharad purnima है और इसी दिन चंद्र ग्रहण भी है। ज्योतिष के मुताबिक इस दिन विशेष योग बनने जा रहे हैं। इस दिन सत्यनारायण के व्रत में इंद्र और लक्ष्मी की पूजा भी की जाती है और यह आश्विन शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा भी होगी। इससे अद्भुत संयोग बन रहा है। भारतवर्ष में चंद्र ग्रहण पूरी तरह से दिखाई देगा।
हाँ, जो आगे चंद्र ग्रहण आएगा
वो कब होगा?
वो जो ग्रहण है वो होगा sharad purnima उस दिन रहेगी। उस दिन बड़े मतलब अच्छे संयोग हैं।
चौबीस अक्टूबर चौबीस अक्टूबर।
हाँ, ये जो 24 अक्टूबर 24 अक्टूबर को ये चंद्र ग्रहण है और उसमें sharad purnima और इसके साथ साथ जो है सत्यनारायण का व्रत और इसके साथ साथ हम यहाँ जो है इंद्र की पूजा और लक्ष्मी की पूजा भी इस दिन करते हैं। ये विधान है हमारे यहाँ, क्योंकि ये अश्विन अश्विन शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा होगी। वैसे जहाँ तक इसमें चंद्र ग्रहण का पक्ष है वो एक अलग स्थिति रखता है। भारतवर्ष में वो चंद्र ग्रहण पूरी तरह से दिखाई देगा सर्वत्र भारत।
क्या समय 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 कुछ निर्धारित होगा? क्या समय समय बताएँगे?
हाँ, समय है उसका वो एक बज के पाँच मिनट अठारह सेकंड पर शुरू होगा। हाँ, अट्ठाईस और उनतीस में। और मोक्ष जो होगी वो छब्बीस बज के यानी कि दो बज कर के चौबीस मिनट पर उसका मोक्ष हो जाएगा। ये ऑस्ट्रेलिया में, संपूर्ण एशिया में, यूरोप में, Africa में, कनाडा में, हिंद महासागर में दिखाई देगा।
24 अक्टूबर चंद्र ग्रहण दिखाई देने का समय रात्रि एक बजकर पांच मिनट अठारह सेकंड पर शुरू होगा और रात्रि दो बजकर चौबीस मिनट पर मोक्ष होगा। भारत के अलावा ये चंद्र ग्रहण ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, अमेरिका, कनाडा, हिंद महासागर में भी दिखाई देगा। ज्योतिष के मुताबिक इसमें 9 घंटे पहले विशेष सावधानियां भी रखनी होंगी, क्योंकि सूर्य ग्रहण में 12 घंटे पहले सूतक प्रारंभ हो जाता है, जिसमें किसी तरह का खान-पान नहीं करते, लघु शंका या दीर्घ शंका से भी बचने का प्रयास रहता है।
भी रखनी पड़ेगी, क्या सावधानियाँ रखनी पड़ेंगी समय के साथ?
हाँ, रखनी है, क्योंकि इसमें जो है ना 9 घंटे पहले, सूर्य ग्रहण में 12 घंटे पहले और चंद्र ग्रहण में 9 घंटे पहले सूतक प्रारंभ हो जाता है। उसमें खान पान हम नहीं करते हैं।
और कोई लघु शंका या दीर्घ शंका से भी बचने का प्रयास रहता है, क्योंकि पॉल्यूशन तो है इसमें, जो है ना गैसें निकलती हैं, चंद्रमा है या सूर्य है, तो इसमें हम अपनी ओर से पर्यावरण को कोई असुरक्षित ना करें, इसके लिए सावधानियां बरतनी पड़ती हैं।
तो पंडित जी, इसमें जैसे कोई वृद्ध है, बुजुर्ग है, जो लोग चल फिर नहीं सकता या बीमार है, वो किस तरह पूजा अर्चना करे?
हाँ, उनके लिए तो क्षम्य है। देखिए, वो पूजा भावना से करेगा, स्नान दान करेगा, लेकिन उन्हें खाने पीने के लिए मनाही नहीं हो सकती। कारण ये है, काया रक्षते धर्म है। सबसे पहला हमारा जो धर्म है वो शरीर की रक्षा है। तो उसमें बालक भी आ गए, छोटे बालक हैं जो मतलब भूख प्यास, हालांकि वैसे क्या है रात को है ये, तो उस समय, लेकिन फिर भी इसका सूतक तो जो है ना शाम को चार बज के पाँच मिनट और अठारह सेकंड पे शुरू हो जाएगा। तो रात्रि का भोजन भी मतलब जैसे हम करते हैं आम तौर पर, तो वो फिर एक तरह से बाधित है, उसको नहीं किया जाना चाहिए।
सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के समय पर्यावरण को असुरक्षित ना करें, इसके लिए भी विशेष सावधानियां बरतनी हो बरतनी चाहिए। इस दौरान खासतौर पर पूजा का विधान भी है, मगर जो लोग बुजुर्ग हैं, बीमारी से पीड़ित हैं या चल फिर नहीं सकते, वो स्नान, पूजा अर्चना, दान पुण्य आदि कर सकते हैं। और ऐसे लोगों को खाने पीने की मनाही भी नहीं रहेगी, क्योंकि हमारा सबसे पहला धर्म शरीर की रक्षा करना है और इसका सूतक शाम चार बजकर पांच मिनट अट्ठारह सेकंड पर शुरू हो जाएगा। इसलिए रात्रि का भोजन भी बाधित रहेगा, क्योंकि सूतक के समय खाना बनाना और खाना निषेध माना जाता है।
बाकी जहां तक राशियों का सवाल है, मेष से लेकर के और मीन राशि तक केवल दो ही राशियां ऐसी हैं जिनमें इसके लिए अच्छा प्रभाव दिखाया गया है। वो है, हाँ हाँ नहीं, मेष राशि पे, मेष राशि पे ये शुभ नहीं है।
मतलब मैं, मे, मेरी मेष राशि है।
हालांकि ये सारा ये अब आपकी जन्म राशि क्या है और प्रसिद्ध राशि क्या है ये शायद आपको पता नहीं होगा, केवल नाम से आप अब जानते हैं कि मेरी राशि मेष है। लेकिन जो कुंभ राशि है और मकर राशि है, इन केवल दो राशियों के लिए शुभ मतलब अच्छा फल बताया गया है। अन्यथा सभी के लिए कहीं ना कहीं कोई चिंता, कोई रोग, कोई भय, कोई चोट या कोई आर्थिक हानि, इस तरह के उसमें अर्थ दर्शाए जाते हैं।
हिंदू धर्म पंचांग के अंदर केवल दो राशि ऐसी हैं जिनके लिए अच्छा प्रभाव भी दिखाया गया है। कुंभ, मकर सिर्फ दो राशियों के लिए शुभ माना गया है, अन्यथा सभी के लिए चिंता, रोग या कोई हानि अर्थ भी दर्शाए गए हैं। कुरुक्षेत्र से अशोक यादव, न्यूज़ 18 हरियाणा।